और इसी चार्ट इस टार्ट की है इसमें देखते हैं अगर किसे को बाइस टू में थोड़ा प्रोब्लम और समझ में आए थोड़ा बहुत कोई दिक्कत नहीं है जो सोची तुम्हों को ऐसे ही थोड़ा जॉइन कर ले ताकि तुम्हों भी सीख लो ठीक है देखो मार्केट क्या कर रहा था मार्केट का अगर हिस्ट्री देखे जो हम फोटो लिये हैं मार्केट थोड़ा सा अभी अभी अप्ट्रेंड में था मार्केट इस तरीके से अप्ट्रेंड में आ रहा था ठीक है तो यहां से स्टार्ट करते बनाना मार्केट अप्ट्रेंड यह लेवल हमारा ऐक यहां पर यहमारा एक लेवल था यहां पर इस थुम हमारा एक लेवल रहादर को ब्रेक आउट कि आए तो मे bell थे बातर। तो अब market आया higher low बनाने यहां से start करते हो यह काफे strong candle है केदल और आया सबसे पहला एक रेडवीड हें डाया ठीक है वीक है अगेर अगेन रेड ाया वह भी म Jacob अगर खुद से इसको compare करो般 है तो रेड क्या वह रग sistemas लेकिन वीक होने के बाद थोरे से स्ट्रॉम होने से अपने वॉल्यूम में तो यहां पर कुछ गरवर यहां वेट करेंगा अब अगें से स्ट्रॉम हो गया यानि कि बाइर्स यहां पर इंट्रेस्टेट नहीं है मार्केट को यहां से उपर ले जाने में यानि कि अब यहां से एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं कि अब यहां से हायर लोग बनना स्टार्ट हो जाएगा यहां हायर हाई का काम यहां तक ही खतम यहां तक यह तीन कंडल कंफर्म कर रहा है लेकिन फिर भी हम लोग ट्रेड रही करे क्लिए टो यहां पर हमारे बैट करेंगे लेकिन जैसेल स्बांभ को बैठ करेंगे अब इस पर हम ट्रेड करते है सक Über इसे सम्सक्राइं ऑँच्छा ने अब गिक्रेंगे इस पर ट्रेंड करते है इस कांडल पर बंडेड करते हैं इस चौथे वाले पर लेकिन देखा हम लग पता हैंपर फैल नहीं होंगे। क्यों क्यों पहली बात यह जो डेंजर जो नहीं इस में अभिए गैप है कि ट्रेड कब लेते, इस danger जोंको के नीचे पहले candle को हम जानने देते हैं, यहाँ से, और फिर इसके नीचे पहले हम ट्रेड लगाते हैं लेकिन यह candle के हुआ पता है opening के बाद पहले için candle उपर गया है और फिक लास करो आ गार ले अगर यह एक्सीड यहां पर डेंजर जो भेर्प ले ले लेटे तो हम नेक्स पर इजली अपके टेड ले लेते हैं, ओपनिंग पे, क्योंकि यह strong danger जो ने strong candle है, प्लस पीछे इस तरीके से strong loop आ रहा है, buyers का, पीछे history नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन हम देख के लिए हैं, तो यह strong danger जो होना है, तो यहां से हम ले सकते हैं, लेकिन अभी भी gap ह है, प्लस सेलर strong हो के आ रहा है, तो हो सकता है, वो इस gap को feel कर दे, इसलिए हमें नीचे जाने देना है, डेंजर जो ने तब लेना है, नहीं तो नहीं लेना है, ठीक है, तो यहां प्लोग जादेंगा, अब देखो, danger जो ब्रेक क्या है, इस candle, यह candle क्या कहना चारा है, इस candle क यह candle है, यह candle यहां तक गया, danger जो उन तक गया, और फिल, danger जो उन से reject होके, यहां पर close हो गया, ठीक है, अब next candle में क्या हुआ, next candle में opening होते ही, फिर buyer आया, यानि कि danger जो उन पर जितना active buyers थे, वो इस price को यहां तक ले गया, यहां तक ले गया, अब buyers को यहां तक आके, दम खतम हो गया, तो फिर क्या हुआ, seller बला, अब मेरी बारी, अब seller आया, यहां से continue, इस point तक seller ने इसको continuation candle ना दिया, यानि कि danger जो उनके, जितने भी buyers, जितने भी buyers, active buyers थे, जितने भी danger जो पर, वो इसी candle में खतम हो गया, और यह candle continuation candle है, तो यह सारे logic मिला के हम लोग, इस candle प बनाएगा, ठीक है, प्लस loop का जो center line वो और नीचे ही बैठ रहा है, काफी बड़ा loop है पीछे, तो वो सब में भी gap है, center line में भी gap है, यह continuation candle है, प्लस seller increase हो रहे हैं, तो इस candle को हम लोग trade करेंगे, next पे again seller ने अपने body को increase किया, इस body को increase देखते वे, प्लस level में gap देखते वे next पे again हम लोग trade करेंगे, ठीक है, next में again seller, next में again continuation sign है, यहाँ पे भी again level में gap है, प्लस buyers की last candle week है, लेवल में gap है, तो इस पे again हम लोग trade करेंगे, यह होगा हमारा तीन continue candle, अब इस candle ने level को break कर दिया, प्लस हमारा higher low बन गया, यह हमारा बन गया higher low, तो हम लोग अब यहाँ wait करेंगे, हो सकते हैं, यहाँ से market up again, इस तरीके से higher high बनाने चल जाए, तो यहाँ पे हमें थोड़ा wait करना पदेगा, अब क्या हुआ, इस candle ने जैसे ही level break किया, यहाँ से आ गया strong buyer candle, strong buyer candle है लेकिन यह आया swing low बना कर, तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा wait कर लेंगे, वैसे ह हम ऐसे engulfing में trade कर लेते हैं, लेकि अगर यह center lines हमको मिला होता, तो हम next पर हम अपकी trade ले लेते हैं, क्योंकि higher low का target ही होता है center line तक, अगर center line से ऐसा engulfing candle मिले, यानि कि higher low का काम खतम, यह engulf candle, मुझे confirm कर रहे हैं कि market यहाँ से direct higher high बनाने जाएगी, बट यह center line से engulf नहीं मि मिला है, तो हो सकता है higher low और नीचे center line तक जाए, इसलिए हम यहाँ पर वेट करेंगे, इस engulfing के बाद हम trade नहीं लेंगे, अब क्या हुआ, buyers यहाँ पर थोड़े से weak हुए है, और प्लस, एक तुम्हों को नया बात बताते हैं, पीछे थोड़ा सा history इस तरीके सा रहा था, यहाँ से आया market, और जो higher low था वह वीक आ रहा था, इतना छोटा higher low आ रहा था, फिर again market ऐसे उपर जा रहा था, फिर इतना छोटा higher low आ रहा था, ठीक है, इस तरीके से market जा रहा था, इतना छोटा, लेकिन इस बार क्या, वह market ऐसे उपर गया, ऐसे यहाँ तक गया, और इस हिस्ट्री के मुताविर पहले हायर लो इतना बड़ा था लेकिन इस वार हायर लो इतना बड़ा आ गया मतलब कि सेलर इस वर बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग हो किया है जैसे कि इस वर हायर लो इतना बड़ा आया है लेकिन अगर हिस्ट्री में जहां से फोटो लियो से मात्र हा इस तरीके से और फिर हायर लो बनता था माधर दो केंडल का इस तरीके से हो रहा था लेकिन इस बार क्या हुआ इतना strong higher low आ गया यानि कि अब seller की power काफी जादा बढ़ गई है तो जब इस तरीके का हो history से अगर compare करोगे है history के comparison में higher low strong हो के आ रहा है उस higher low की center line का हमेशाद ध्यान रखना है कोगी market क्या करती है उसके center line से reverse हो के फिर market structure change कर देती है कई बार इस वर higher low काफी strong हो गया है इसका हम लोग यहां पर क्या करेंगे अब center line लगा देंगे और इसका center लेक्जेक देखो यहां बैठेगा ठीक है इस वर मैंने higher low की center line लगा दी तो क्या हुआ यहां से आया कि वीक सेलर वीक सेलर केंडल आया हमें यहां पर थोड़ा वेट करना पड़ेगा अब अगेन स्ट्रॉंग सेलर केंडल आ रहा है सेंटर लाइन से सेंटर लाइन से मुझें कि स्ट्रॉंग सेलर केंडल मिल रहा है यानि कि इसका टार्गेट पूरा हो गया इसका टार्गेट इसके सेंटर लाइन तक ही था तो यहां पर मैं टार्गेट को पूरा देखे प्लस बॉड़ी में इंक्रीज देखे और प्लस लेवल में गैप है तो इसमें मैं ट्रेड करूंगा इस तीसरे वाले कैंडल पर थार्ड कैंडल पर यह होगी हमारा ट्रेड अब अगेन यह कंटिन्वेशन शाइन इसने ने न्यूव बनाया है लेवल में गैप है तो अगेन जाएंगे अब इस पर क्यूं जा रहे होगी मार्केट अब बीच से ही आ है तो सकता मार्किट आप जाएगा लोग बनाने कुझके मार्केट सेंटर लाइन से इस तरह के से के इसनिवे सब्सक्य घैएब है को यहां पर शेलर कैंडल आया है रहा है काफी वीक कैंडल करें यहां लाइन कर यह पर एक वीग सेलर केंडल आया में अगर मार्केट बीट से आ रहा था तो सेलर करना चाहिए था इस तरीके से इस लेवल को लेकिन क्या सेलर लेवल पे वीक नेश दिखा दिया यानिकि सेलर इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाया सेलर फेल हो गया तो नेकस्षब हम इस वाले कैंडल पर यह चोटा सा green candle है इस पर ट्रेड ले लेंगे अब यह चो ग्रीन केंडल आए अब देखो 요 बहुतर भी खोके होगां तो अगर आईर और पर आ सब्सक्defense वेट करने है यानि कि दोनों गुरूप ही इंट्रेस्टेट नहीं है यहां पर वेट करेंगे सेलर विक होने के बाद सेलर ऑग गोगा जो अगर वीकनेस का आहीं है वो भी अभी भी लेवल को लेवल पे ही है यह लगबल लेवल को breakout किया है यानि कि यह seller इसको exhaustion बोल सकते है कि last seller candle weak है उसकेबाद एक seller candle आ रहा strong होके और लेवल पे ही है लेवल को हलका सा breakout किया है यानि कि एक exhaustion candle हो सकता है तो अभी हमें वेट करना है अगर इसके बाद नेक्स अगें एक सेलर केंडल मिल जाए यानि कि आप मार्केट नीचे आने को रेड़ी है एक कंफर्मेशन केंडल यहां पर हमें चाहिए ब्रेक आउट के बाद हम लोग वेट करेंगे अब देखो नेक्स केंडल है इसकी ओपन आड ऑर कि लोग अधंग दिख रही है समझ में मार्केट लोग बनाने में गालब मुझे दोनोंं से मार्केत तो यहां पर हमें जब तक structure clear ने होगा तब तक हम लोग अब सम्दमा यानि कि हमें मार्केट के direction तो पता होना चाहिए कि मार्केट जाना कहा चाहरा है lower लोगी बन नहीं पारी है higher high भी बन नहीं पारी है हमें वेट करने है जब तक हमें structure confirm ना हो जाए ठीक है अब यहां से स्ट्रॉंग बायर केंडल आया यहां इस बायर लेवल से और इसने मुझे दे दिया इंगल्फिंग लेकिन यहां पर यहां पर एक डेंगर जोन है तो हम यहां पर थोड़ा वेट करेंगे क्या हमारे पर स्विंग लुब भी नहीं है और प्लस सेलर ना एक जॉसन भी दिखा दिया तो यहां पर वेट करेंगे प्लस बायर काफी देनल म्लक्न मार्केट को फिसे लॉगर लोग अना होता मार्केड क्या किया शींटर लाइन को डस्राइब को बना है याए ऐ तो मार्केट को बनाना चाहिए था लोवर लो बनाने में फेल हो गया लेकिन अगर मार्केट कहा तक चल गया फिर से मार्केट सबस्थे मार्केट हो डिक्काथ अगर सकते हैं अगर थोड़ा सा लिक्क्र थोड़ा समजने में जर्व कोई भॉब्लम नहीं है अभी तुम लोग अभे निवी हो स्टोरी मेकिंग में बट देख तेक ते आ जाएगा फुरा सा कॉंप्लेक्स चार्ट है ठीकर मार्केट ने हलका सा हायर हाई बना दिया यहां पर हायर हाई बन गया अब लेकिन इस कैंडल का ओपनिंग देखो इस लेवल के नीचे से हुआ है गैप अप ओपनिंग प्लस यह वैस्ट वहले को बताया है नहीं गया लेकिन तुम लोग बाद में समझ आए यहां पर क्या बना रहे हैं भी बना रहा है बना रहे हैं प्लस जब भी मार्केट लोवर-ःई बनाया और फिर अगें नीचे से फियल होके फिर अगें उस लोवर-ई-पॉइंट पर ह close देता है lower high point पर exact close देता है तो वहां से market maximum time reverse होता है तो यह और प्लस last share candle भी strong है इस reversal पर हम trade लेंगा क्योंकि एक gap up gap up opening मुझे confirm करा कि यहां से market reverse होगी क्योंकि इसने breakout कर दिया लेकिन next candle level के नीचे से ही क्यों open हो रहा है यानि कि यहां से seller आएगा यह होगी हमारा candle प्लस हमारा वी पैटन भी बन गया वहसे हम जदा वी पैटन यह सब देखते नहीं है बस बता देते हैं कि लोग मार्केट में सब काफी फेमस है कि यह मैजिक भी यह सब दो वी भी बन गया तो यह मार्केट को तो बीच से ही जाना था लेकिन मार्केट इस और का गया पिछले लोवर हाई पाइंट पर यहां से तो मार्केट कम से हाइयर लो ठीक है अब देखो वीक बायर्स के वाद स्ट्रॉंग से लए यहां कर्स नेक्सपे और यहां पर हो जाता है लॉस इस पर फिर सब बोलता यार क्यों लॉस हुआ सिंपल है भाई structure तुमने नहीं देखा market को जाना था यहां beats से लेकिन market ने क्या कर दिया higher high बना दिया इस तरह हमारा expectation था higher low का तो higher low कहां तक बनेगा इसके center लाइन तक बनेगा और इसका center लाइन देखो को तो exact यहीं पर बैठ रहा है लोग structure नहीं देखते बस लोग क्या करते पैटर्न को याद कर लेते कि बायर वीक हो एंगल्फिंग में ना continue कर दो तो कि इस पर दिमाग नहीं लगता है लोग दिमाग लगाना नहीं चाहते कि structure को पकरना उसके लिए थोड़ा सामें बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस चाहिए तो यहां पर लोग क्या करेंगे यहां पर डाउन की ट्रेड लेंगे इस पर फिर फिलॉस हो जाएंगे तो बोलेंगे यार मार्केट मेरे साथ यहां से क्यों करता है सारा लोजिक सही था आरे ग यहां पर बच गया यहां इस ब्राइब करेंगे हमारा बनने का हमारा expectation है higher high बनने का तो जैसा ही second green candle आया तो तीसरे पनुख जाएंगे क्योंकि अब हमारा structure सब कुछ यही है ठीक है अब इस candle ने इस level यह एक zone है zone लगाना तो नहीं सिखाए गया जो भी batch took है इस zone में ही close दे रहा है तो हम लोग तरह यहां पर wait कर लेंगे अब जब उस zone से reversal मिला rate candle आया लेकिन हम लोग यहां पर wait करेंगे अब next जैसा ही बायर swing low के साथ यहां पर अगेन यहां पर ही close दे रहा है लेकिन swing low होना जरूरी है plus exact यहां पर close देना चाहिए यह exact close दे रहा है swing low के साथ और खुद का अपने body से decrease होके दे रहा है यह इसका यह और इसका body दोनों को मिला होगे तो यह decrease होके दे रहा है तो यह सारा logic match हो रहा है तो हम इस पर trade लिए है ठीक है अब buyer candle आया लेकिन इस इसने अभी तक week को नहीं तो रहा है इस buyer candle आया इसने इस buyer candle के week को break नहीं किया है तो यहां पर फुरा wait कर लेंगे अब again buyer candle आया swing low बनाकर लेकिन अभी तक इस level में gap है और प्लस हमारा expectation भी यह higher high बनने का तो हम आपनो wait करेंगे again यह मारू बोजो candle आया इस ने इस level को break कर द तो मैं आपर opening पर जाता लेकिन इस level में gap है और next जैसे ही इस candle ने इस जून पर close दिया एक जोन ने पूरा जोन इस जून पर close दिया प्लस जो हमारा structure था यह हो गया higher high यह हो गया higher high higher high भी बन गया seller की last candle देखो तो काफी strong है प्लस buyers एक strong level पर close दे रहा है देखो इस level से वह कौन वाला level है मोमेंटम वाले level पर close दे रहा है प्लस हमारे पास swing low है higher high भी बन गया देखो इतना सारा logic मिला कर हम लोग reversal की trade लेते हैं कोई ऐसा ने कि हवा में तीर मारे level लगा दिये ले लो अरे इतना असान होता ट्रेडिंग तो हर लोग trader बन जाता है level लगा के लिए करना होता तो हम लोग structure पावर स्विंग लो स्ट्रॉंग लेवल इतना सब कुछ देखकर ट्रेड करते रिवर्सल की तब जाके वीन होता है बन गया मैजिक बोलता सब वी एक पर लोग देती है यहां पर ट्रेड ले लिया अब यहां से को मार्केट रिवर्स हुआ सब यहां से मार्केट प्राइंग रेखर न şur हाइर लो कहा तक बनाने आएगा पिछला हायर राय पॉइंट पर है इस तो चे टक आम यह से रहा है और और यहां से नहीं यह जाने का हिस्को थेलर आया स्विंग न में बना देंजर जोन पर क्लोज दे रहा है यहां पर दो लगे तार केंडल हो गया अब अगें सेलर केंडल आया यहां पर फिर अगें काफी लोग फेल होगे कि इसको इसको सोच के लोग फिर अगें लोग जाएगा डाउन के लिए अगें फेल होगा इसका तुम सेंटर लाओ तो यहीं पर बैठेगा इसका भी तो टार्गेट पूड़ा हो गया तो अब वो और रर से किस काम का प्लस यहां पर तो हाइर हाई भी पॉइंट यहीं पर है इस लूप का सेंटर लाइन भी यहीं पर है तो जब हाइर लोग का टार्गेट ही पूरा हो गया तो अर्र सी के बाद कंटीनिव करने का कोई सवाल ही नहीं उड़ता है लेकिन लोग क्या करेंगे आर्र सी दिखाने लगा दो अरे क्यों भाई इतना क्या मज़ा है तो यहां पर हम लोग एक तो यह ट्रेड ली है यह होगे ट्रेड हमारा और दूसरा यह जो रेट ग्रीन इंगल्फिंग मिला और सी भी हो गया लेकिन लोग क्यों नहीं जाएंगे क्योंकि हाइर लोग का मेरा एक्सपेक्ट भले आरसी क्यों नहीं हो गया है तो कि हाइयर लोका यह हो गया अब यागेन मार्केट हो सकता है यह रहाई बनाने ठीक है अब क्या हुआ सेंटर लाइन से देखो अगेन बायर स्कैंडल आया बनाकर लेकिन यहां पर कोई लेवल कुछ नहीं हम लोग यहां पर वेट लेट करेंगे लेकिन पीछे में यहां पर एक लेवल होगा स्विंग भी है दूसरा हाइर हाइ भी बन गिया है तो अगर यहाँ पर हम लोग लेकिन यहाँ पर पीछे रेफरेंस नहीं है हमको याद भी यहाँ पर कोई लेवल था या नहीं तो यहाँ वेट कर लेंगे अगर level होगा तो यहां पर down के trade हम ले सकते हैं क्योंकि swing low था higher high बन गया अब यहां से market अगेन आएगा higher low बनाने अब higher low का expectation कहा तक है इस loop के center line तर center line या फिर यह higher high point जो की यहां पर यह higher high point तर ठीक है अब seller आया इसने इस danger zone पर close दिया ठीक है बट गलती क्या हो गया जो next candle की opening हो गई वो danger zone के नीचे से हो गया यानि कि seller candle ने gap up दे दिया यानि कि level को उसने skip कर दिया यानि कि seller interested नहीं danger zone से आने में तभी देखो यह candle यह exact danger zone पर close हुआ है लेकिन इस candle ने danger zone के नीचे से ओपनिंग दे दिया skip कर दिया उस level को ऐसा जब भी gap up skip करे तो वहाँ पर फिर avoid कर दो वहाँ पर नहीं rotate तो फिर loss हो जाएगा अब देखो यह candle पहुँच गया center line पे इस loop का जो center line यहाँ पहुचेगा अगें market को higher high बनाना होते हैं से अगें buyer candle देगा लेकिन क्या कर दिया यहाँ पर बायर नहीं आए इसवर क्या हो गया अब a strong seller candle आगया तो तो market इसवर क्या कर सकता है इसवर market fail हो गया higher low बनाने में यानि कि यहाँ सो हो सकता है market structure change कर दे इस candle यह candle कह रहा है अब a structure change हो सकता है market को यहां से ही उपर जाना था लेकिन यह क्या हो गया नीचे आ गया लेकिन बट हमारे पास swing high है तो हम लोग को लेवल ढूनना जहां से market reverse होगा तो हम अभी यहां पर तुम्हों को बताए थे जैसे कि यहां पर मार्केट को बीच से जाना था लेकिन market बीच से नहीं गया त हाइयर लो पॉैंट से होता है यहां से मार्केट प्ले लै लोग काफी स्ट्रोंग है हमारे पास्विंग हाइभी है काफी वीक भी हो गया से और प्लस एक वह थोरा वी भी बन गया तो यह साड़ मौ क्या करेंगे यह ए रिभर्स लेलींगे के ना भी सबा今s से अरक्त था था बनाना होता थो अबहु से गयान थो मार्ока मैक्सिम्म थाइए माक्त यह आए Laden पॉइंट अहिए भी ऑ마र कर सकते हैं और वी भी बन गया हमारा इस तरीके से लॉजिक और स्ट्रक्चर को मैच करके हमें ट्रेड लेना अगर इस तरीके से लेंगे तो कभी हमारा लॉस होगा बहुत कम होगा अब देखो यहां से मार्केट अब हमारा हो सकता कि मार्केट क्या करें यहां से आए अब इस लूप के सेंटर लाइन से मार्केट नीचे चल जाए ऐसा क्यूं हम बोल रहे हैं क्योंकि मार्केट ने सब्सक्राइब अब यहां से बायर केंडल आया इसने खुद का हाई नहीं ब्रेक किया तो हमिकुछ नहीं पता है है अबेट करेंगे अगें बायर केंडल लाइन पर पहुच गिया है तो फिर हम लोग यहां पर वेट करेंगे यह कर सेंटर लाइन है लेकिन इस और क्या हुआ सेंटर लाइन पर पहुचने के बाद भी सिलर नहीं आया और अगें बायर का एक प्रेश्थ ले लेंगे यह ही होगया है क्योंकि अगर सेंटर लाइन इस तरीक से मार्केट जाता यहां तो यहां से मार्केट को नीचे आजाना था बट नहीं आया सिललर सिललर इंटरी इंटरीसटेड ने उल्टा हो घार remains Strong के लाव टोरा याने कि सिललर इंट्रीस्टेड् से क्वेशन हमें अपनी ठहर को हैना हम लोग लोजीटर और प्राई श्ट्ररख़श चाहर बिमाग लगाना पड़ता है थ wied सब्सक्राइब को पसंद आई हो अगर नहीं भी समझ आई यह थो कोई दिक्कत वाली बात नहीं बैच टू के लिए आप लोग की तो भी स्टार्ट ही हुई यह देदर आप लोग को सब कुछ क्लियर होने लगेगा तो किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकते हो टाइम में बहुत कम ही बचा है चार मेंट बचा है सब्सक्राइब करना था है इस पर हम ट्रेड अब चल रहा था सर सेलर्स मतलब के वीक हो गए सब्सक्राइब कर सकते हैं इसका कि यह ओपनिंग देरा लेवल के उपर से प्लस सेलर्स हो गया तो इस पे उनों ट्रेड कर सकते हैं इस पर बाइर वहां भी खोड़क कर दिया यहां पर है यह जो बायर वीक होगा है तो सब्सक्राइब होने के बाद फिर बायर्स आते हैं तो इसको जॉस्ट मानते हैं तो यह एक प्लस प्रेंट गैप अगर यह गैप आप नहीं करता है लेकिन गैप दे रहा है है तो यहां पर लेंगे बिल्कुल लेंगे सकते लेकिन इसमें कई जगा होता पर किस तरिके सोचना कई जहां कि वीक होने के बाद भी पोजेंगे नहीं आ पाया इसलिए स्ट्राउंग का अपरता है तो अगर लेवल पर यह हो रहा है बीच में हो रहा है तो समझ लेना वीक होने के बाद यह पोजेट रूप नहीं आपका इस लिवर स्ट्रॉंग होके आ रहा है ठीक है तो यह लेवल पर अपना पॉकेट खाली कर दिया तो यहां पर हमने एक कहां पर स्विंग लो भी है और यह थोड़ा मारू बोजू कैंडल ना बहुत हलका और प्लस्विंग लो है कहीं से भी आ सकता है यह स्विंग लो और सेलर की तुम लास्ट कंडल से इंकेज हो रहा है यहां पर और उपर की तरफ जाता है तो हमने वहां रसा ट्रेड लें जिस पर 90 चांश के हमारा वीन हो यहां पर 50% टाइम बन जाता है तो वहां पर ट्रेट कियो करें जांग से कलर तो दो ही बनेगा कोई ना कोई तो बने गाई बनेगा बट हमें वहां करनेगा हर एक लोजिक हो यह में सेलर की लास्ट काडल स्ट्रोंग है यह दो ही नेगेटिव ओक इसी को छूरने के लिए हाना है डेकर अगर किसी भी ट्रेट को लेने में दो नेगेटिव पैंट भाट रहा है दो या दो से ज़द तो उस डेट को छोड़ दो कि ट्रेडर प्रोफेशनल ट्रेडर वह होता है जो ट्रेड को छोड़ना जानता है ट्रेड लेना तो सभी को पता है कि हम यह मिले लेंगे लिंग काहा नहीं लेना वह भी क्लियर होना बहुत ज्यादा ज़वरी है है इस व्य टोल हमारा एक दो तीन चर् 15 साथ अठनो दस घ्यारा दस नहीं आगद डास ही ग्यारा 12 13 निकला है इसमें तोटल फॉटी सेवन कैंड़ल निद्र तेरा हमने लिया है लगवक्राबDEN करेंडलग 1 केंडल हम लोग ले रहे हैं लगवक्राण चार्एंट पेक कैंडल मैया इसमें टेट कट्रेक्ट है गए